वो गाइस अभी यहां से निकल रहा हूँ है अपने शॉप से और आप यहां पर देख सकते हों आने मैप सेट कर दिया है और अक्चुली माप दिखा रहा था तो वो कुछ रेस्टिक्रीड एडिया है लेट सी यहां पर जाकर देख तुलसी लेखा तुलसी लेख अपेश्बीप आज से लेख आज अरा यहां शॉच्वार यहां बंड़ेक्व अच्छा आकर शीघये है। तो तो गाइस अभी यहां से निकल रहा हुआ अपने शॉप से और आप यहां पर देख सकते हो मैंने माप सेट कर दिया है और अच्छली माप दिखा रहा था कि वह कुछ रेस्टिक्टेड एरिया है लेट सी वहां पर जाकर देखते हैं विकाज गोरेगाव इस्ट में जो आरे कॉली है जो फॉरस्ट है तो वह उसके बीच में से वह तुलसी लेक हमको मिलेगा देखने के लिए तो लेट सी अभी आगे क्या होता है आए अप सो हमको मिल जाने के लिए और जिस रसाब से मुझ जाने के लिए तो देखते हैं वहां पर जाते हैं और कैसा है फिर मैं आपको आगे बताते रहूंगा तो फिर मिलते हैं आगे और ज्यादा तो है नहीं उल्ली 15 किलोबिटर्स तो हो जाएगा राइट फटाफट कम्प्लीट तो मिलते हैं गाइस टेकर तो गाइस आप प्लिम सिटी तो यहां पर होती है जो सीरीज होती है जो प्लिम सिटी तो यहां पर मैं एक बर आया था अपर कोमेडी नैट्स में प्लिक शो में और बहुत सारे सेट देगे थे मैंने तो अबी तो फिलाल पता नहीं यहां का माहूल के साथ तो कि बहुत टाइब के बाद में आया हुए है यहां पर अबस्त पेड है सिंगल लेल और और यहां पर आगर किसी को भी आना है अप्लिम सिटी पर कुछ तो दिया हुआ है फंटब चोटा लैंडमार्क है और अबस्त दिना है कि यह एंट्रेंस है फ्लिम सिटी का आप देख सकते हुए यहां पर सेक्यूरिटी वर्निंग और सब कुछ दिया हुआ है पर हम अभी बढ़ रहे हैं आगे आगे तो आप यह भी देखें टैली फ्लब एललपी सम्तिंग लिखा हुआ है जो मेरे पल्ले नी फड़ेगा हुआ है अभी हम यहां से आगे जा रहे हैं और यहां पर यहां पर शूटिंग अगरा होती है कि यह पीच रौण में पैड़ेटी भी तार में जालो रगोड देख कर घ्यां देखें तो गाईश जहां तक मेरा सवाल था कि यह रस्ता बंध है कि यह बंद है गया है कि तास जा सकते तुल्सी लेक तुल्सी लेक आवाज दू अच्छा करेंगें तुल्सी लेक लाइज से ऐख हा है तुल्सी लेक तुल्सी लेक हाँ तुल्सी लेक लाइज से है थेख याँ वेचह हुआ कि आ विच्छा याज भी चाँ पारेश्ट वाले बाइक बाइक पारेश्ट वाले बाइक बाइक बर कुन फॉरेस्ट वाले के लिए ने फॉर्शी लेकला बाइक पडंडै या खुट्ल वाले फॉरेश्ट वाले करना पता हुंक पारेश्ट वाले बाइक तुल्सील उिछिता दिन्ट उव्यों सिर्शह्ट वाद्र— क्लांसरी वाले प्र्लीन निसिते खुल शक्र का बाइक पार्वकर्द बाहु ठीव. क्या मनता है रस्ता बंदा है क्या मनता है रस्ता बंदा है रस्ता बंदा क्या मनता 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 ह कर दो चर्ण कर दो यह जब जो है कि है कि कि अब जो मैं तूलसी लेक लाइसा होता है फुला यह कुना अलब यह लिगा इने का फुला वाला यह यह लाइन करण कि इकड़े कासे माप और वाला दाखवाद होता अच्छा करण को अच्छा, मैं अब युकार कोटली तो हैंगा इक डूसरा कुसरा कुटली है इक सकातातո है तिक आप सब्सक्राइब तो यहां से बताना चाहता हूं आप यह गेट देखिए ठीक है और यहां से इसके आगे एंट्री नहीं है अक्छुली मैंने जब आपको पहले भी बताया था कि मुझे माप पे दिखा रहा था वो रस्ट्रिक्टेड है और मैंने सोचा कि शायद मुझे एंट्री मिल जाएगा बट वो एंट्री नहीं मिली है तो मैं आपको बताना चाहता हूं आपका नाम अकाश तो मेरे साथ आकाश भाई है जिन्हों ने बोला है कि इसके आगे हम नहीं जा सकते हैं तो मैं आपको उसका reason बताऊंगा एक्चुली वो आकाश भाई रीजन बताएंगे विकॉस इनको जाधा पता रहेगा इस जगे के बारे में तो आकाश भाई अपने को यह बताईए कि यह जो एंट्री यह वो कितने सालों से बंद है कि मिनिमंब बीस साल हो गया तो गाइज यहां पे जो एंट्री है वो 20 साल से बंद है तो आप मुझे रीजन बता सकते हो लेपड के वज़े अच्छा लेपड के उजह से और लेपड रख messing आपर इसा है यह आपर पहले बहुत लोग आया करते थे और तो यहां पर बहुत सारी चीजे हुई है जिसको देखते हुए यह 20 साल पहले ही बन कर दिया था और मैं आपको सच बता हो तो मुझे खुद नहीं पता था इस जगे के बारे में तो अच्छा है कि मैं इस जगे पर आया और आपको मैं यह बता दू कि यह जो जगा है वो अच्छा जगा है बट मैं आपको बोलता हूं कि अनफोर्चुनेटली हम अंदर नहीं जा सकते हैं और वापस से मुझे रिटन जाना पड़ेगा बट आकाश भाई को मैं थांक्यों बोलना चाहता हूं कि इन्हों ने जो भी में को इन्फोमेशन दिया है इसके बारे में त पहले प्रॉब्लम भी हो चुकी है तो आकाश भाई फिर आप क्या बोलना चाहते हो कि यहां पर दुबारा ना आये कभी आएक तो बुरीवली से अगर बहुत ही जादा आपका पहचान है अगर पहचान है तो आप बुरीवली से परमिशन लेके आप अंदर जा सकते हो वह वह भी स्रिफ फोविलर गाइस तो टूविलर बाइकर अलाव नहीं है तो मैं आपको बता दूँ और प्लस यहां पर सरफ जो एंट्री है वह स्रिफ फॉरस्ट वाले को है तो काईस फिर मैं निकलता हूं वापास रिटन घर के लिए और सॉरी मैं आपको लोकेशन ने जाता हूं कि जब मैं वहां से रिटन आ रहा था जैसे मने आपको बताया था कि तुलसी लेक के लिए जो रूट है वो बंद किया हूँ है वहां से अप्रॉक सेवन किलोमेटर के यहां से बंद है तो मुझे वहां पर संदीब बाई मिले तो संदीब बाई ने एक्चुली म यह एक्चुली जो एरिया है यह नैशनल पार्क है और यह फोरेस्ट के अंदर में आता है बट उसमें एक पार्ट है कि जो ब्रीटिशों के ताइम से बंबे नैच्रल इसरी सोसाइटी यह एक ओल्डेस ओर्गनाजिशन है जो कॉंजर्वेशन के लिए काम करती है इन्वर बहुत मज़ा आएगा तो मैं आपको सब लोगो को रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मेंबर बन जाओ भी एनचेस पे बंबे नैच्रल हिस्टी सोसाइटी जो ओल्डेस ओर्गनाजिशन इन्वर्मेंट कॉंजर्वेशन के लिए और आप मेंबर मन के नेचर का भरपूर आन ठीक है तो आपको मैं बता दूगा कि कहां पर जापको रजिस्टर करना है और एक्चुली संदीब भाय ने बोला कि उनकी थंडर्ड वर्ड है यहांपर 350 तो एक्चुली वह उसको देखने भी आय था और संदीब भाय से मिलने भी आय तो तो संदीब भाय एक्चुली संदीब भाय के गर पर किसको अडॉप करना है कि तन्सों अगरे तो अभी भी कॉंटेक कीजिए शॉर शॉर मेरा नंबर है 930-950-8790 संदीब प्राजपूर ओके यह बताना चाहता हूं कि आप जो जगे को मैं लेके बता रहा तो जो इन्फरमेशन मैं दे रहा था आपको आप लोग है ना कभी जितने भी जो भी अनिमल्स आप उनको ना हर्ट मत कीजिए बिकास हम लोग नेचर को तकलीफ दे रहे हैं इसलिए नेचर भी हमको तकलीफ दे रहा है वाइस मसा है तो इसलिए बेटर यह है कि जितना हो सके नेचर को बचाईए और हम अपने खुशी के लिए उस जगे पर जाके उस जगे वह गंदा मत कीजिए और एक यह रिक्वेस्ट रना कि हम पहीं पर भी जाते हो ना साफ सफाई रखिए है तो गाइस फिर मिलते अभी शॉप पे निकलता हूं मैं और संदीब जी से में को बहुत अच्छा लगा मिलके तो संदीब भा पका पका ठीक है चलेगा बाबाई थांक्यू निकलता हूं मैं शॉप एक चलो बाई